नमस्कार, मैं हूं ब्रिजेश और आप देख रहे हैं ABV ENTERTAINMENT. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अनुपमा के अपकमिंग एपिसोड के बारे में। जी हां, अनुपमा के आज के एपिसोड में देखने को मिलेगा कि कपाड़िया मेंशन में पाखी अपने प्रोजेक्ट की प्रेजेंटेशन दे रही होगी और इसी बीच पाखी अनुज से कहेगी कि छोटी अनु की वजह से आपका मूड खराब है, लेकिन क्या आप मेरा प्रेजेंटेशन सुन सकेंगे? इस पर अनुज उसे सीधी सपाट बात समझाएगा। पाखी का प्रेजेंटेशन पूरा कपाड़िया परिवार सुनेगा। अनुपमा पाखी के प्रेजेंटेशन को बकवास कहेगी और बरखा धीरे से हंस पड़ेगी। इस पर पाखी कहेगी, आपको पता है कि फैशन क्या होता है? इस पर अनुपमा कहेगी कि तुझे पता है कि बिजनेस क्या होता है? इस पर पाखी कहेगी कि आपने ही रिजेक्ट कर दिया इसे, तो फिर बड़ी क्या हाँ कहेंगे, वो तो Joru ka Gulam है। इससे अनुपमा भड़क जाएगी और घर से बाहर निकलने की बात कहेगी। वहीं अधिक कहेगा कि अपने आइडिया में दोबारा काम करो। जिसके बाद अनुपमा पाखी के प्रोजेक्ट में बहुत सारी कमियां बताएगी और ये सुनकर पाखी चुप हो जाएगी। जिसके बाद अनुज कहेगा, मुझे प्रपोजल चाहिए था, मेरा आईआरओ क्या होगा, नंबर्स कहाँ हैं, ये प्रेजेंटेशन नहीं, ये मजाक है। इस पर पाखी कहेगी कि आइडिया नया नहीं है लेकिन काम कर रहा है। इस पर रोमिल भी पाखी को सुनाएगा और कहेगा कि लाखों दुकानें चलती हैं लेकिन करोड़ों बंद भी तो होती हैं। पाखी की अधिक के साथ ही रोमिल के साथ भी बहस होगी। अनुज कहेगा, दोबारा बहस की तो चाहे दुनिया का कितना भी अच्छा प्रपोजल हो, उसे लाया तो मैं डस्टबिन में फेंक दूंगा। अनुपमा के लिए पाखी कहेगी, आपसे ज़्यादा पढ़ी लिखी हूँ, प्यार में बड़ी ने आपको मालकिन क्या बना दिया, आप खुद को बिजनेस वूमन समझने लगी। इस पर अनुपमा कहेगी, जाओ जाकर दुनिया से पैसे ले लो। इसके बाद आखिर में पाखी गुस्से में कहेगी कि मुझे ज़रूरत नहीं है, मैं खुद पैसे अरेंज कर लूँगी। इसके बाद पाखी वनराज के पास जाकर अनुपमा की बुराई करेगी। पाखी कहेगी, मम्मी को छोटी, रोमिल, डिम्पी सबकी चिंता है, बस मेरी नहीं है। मुझे लगता ही नहीं है कि मैं अपने ससुराल में हूँ, सब मेरे पीछे हैं कि कुछ करती नहीं, बस बिजनेस स्टार्ट करना चाहती हूँ तो कोई सपोर्ट भी नहीं करता, प्रपोजल दिया तो रिजेक्ट कर दिया। इस पर वनराज कहेगा कि तुझे फाइनेंशियल सपोर्ट मैं दूंगा। पाखी कहेगी कि ठीक है, मैं अपना सामान लेकर के आती हूँ। पाखी कपाड़िया मेंशन में एक बार फिर से उखड़े अंदाज में सभी को सुनाएगी और अपने सामान के साथ शाह हाउस जाने की बात करेगी। इस दौरान रोमिल कहेगा पाखी को रुकने के लिए, लेकिन अनुपमा मना कर देगी। पाखी कहेगी कि वनराज बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब पाखी ने अनुज को Joru ka Gulam जो कहा है, इस पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। अनुपमा से जुड़े अन्य अपडेट के लिए देखते रहिए ABV ENTERTAINMENT. नमस्कार।